हेलो फैमिली, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, pregnancy के पहले तिमाही में miscarriage होने का क्या-क्या रीज़न होता है, इससे बचने का क्या उपाय होता है, ये अगर संकेत आपको मिलते हैं तो समझिए कि आपको miscarriage होने का खतरा हो सकता है, क्योंकि पहले तिमाही में miscarriage होने का संभावना काफ़ी ज़्यादा रहता है। इसके बाद इससे बचने का भी कुछ उपाय अगर आप करेंगी या फिर डॉक्टर करेंगे तो भी आप जो है सेफ रहेंगी। अगर आप डॉक्टर से कंसल्टेशन करके इसका उपाय कर लेंगी तो। इसके अलावा आप खुद भी घर भी कर सकती हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इसके बाद बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। तो चलिए वीडियो में देखते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर आपको बार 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 miscarriage हो रहा है तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके एग की क्वालिटी ख़राब है, आपके स्पर्म की क्वालिटी ख़राब है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। कभी-कभी आपको miscarriage कुछ समस्याओं की वजह से भी हो, हो जाता है। क्या होता है कि जब आपको शुगर, शुगर का लेवल हाई रहेगा तो भी आपको miscarriage की संभावना ज़्यादा रहेगी, क्योंकि अगर शुगर का लेवल अगर आप में ज़्यादा रहेगा और आप शुगर की जो डायबिटीज़ होती है उसकी दवा मेडिसिन नहीं लिए रहोगे या फिर नहीं लेते रहोगे तो उससे होता क्या है, या फिर अपने डॉक्टर से संपर्क करके इसके बारे में नहीं बताओगे तो आपके शिशु में भी डिफेक्ट आ जाते हैं। तो इसीलिए बोला जाता है कि सबसे पहले जब आपका डबल लाइन आता है तो सबसे पहले आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें, इसके बाद तो दूसरा कोई काम करना है। तो ये डायबिटीज़ भी बहुत ही ख़तरनाक होता है। अगर आप में है और आप pregnancy जो है प्लान कर रहे हो तो इस चीज़ को भी आपको ख्याल करना पड़ेगा। इसके अलावा दूसरा जो कंडीशन आता है, अगर आप में थायराइड की मात्रा ज़्यादा है, पीसीओडी काफ़ी हाई है, तो भी आपका, आपकी जो बॉडी है, क्योंकि इन सारी चीज़ों में थायराइड हो गया, पीसीओडी हो गया, पीसीओएस हो गया, इन सारे चीज़ों में आपका हार्मोन जो है डिसबैलेंस होता है, क्योंकि ये हार्मोनल इशूज होते हैं। तो जब आपका हार्मोन डिसबैलेंस होगा तो क्या होता है कि आपको miscarriage का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जब हार्मोन आपका डिसबैलेंस होगा तो आपको एस्ट्रोजन हार्मोन नहीं बनेगा, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन नहीं बनेगा, आपकी प्लेसेंटा की निर्माण अच्छे से नहीं होगी, तो आपको आपकी बॉडी जो है उसको एक्सेप्ट नहीं करती है। उसको जब आप ये खुद सोचिए कि जब आपका हार्मोन डिसबैलेंस रहेगा तो आपकी बॉडी उसे एक्सेप्ट कहाँ से करेगी, उसको miscarriage का, miscarriage का रूप दे ही देता है आपकी बॉडी।
इसके अलावा फ्रेंड्स, तीसरी जो बात होती है कि अगर आप में कोई और इशूज़ है, यानी कि आपका जो बच्चेदानी है, यूट्रस है, वो कमज़ोर है या फिर यूट्रस में कोई दिक्कत है, आपको पता नहीं है, रसौली है, गांठ है, ए टू जेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो भी आपकी बॉडी इसे रिजेक्ट कर देती है, इसे आप अपनाती नहीं है, आपका जो pregnancy आपने कंसीव किया है उसे नहीं अपनाती है।
इसके बाद फ्रेंड्स जब एक शिशु जब का जब शिशु का निर्माण होता है उसके बाद प्लेसेंटा का निर्माण होता है। जब प्लेसेंटा का निर्माण होता है तो प्लेसेंटा से और माँ के जो नाभि होती है उससे शिशु का प्लेसेंटा जो है एक नाल के नाल से जुड़ा होता है।
तीन मंथ में आपको इसे रिजेक्ट आपकी बॉडी कर देती है।
यहीं से शिशु को ऑक्सीजन, खाना, हर चीज़ यहीं से शिशु को मिलता है। तो कभी-कभी होता क्या है कि जो आपकी प्लेसेंटा का जो नाल नाल है वो बंद हो जाता है, जो है लॉक हो जाता है। इसकी वजह से भी शिशु को कुछ नहीं मिल पाता है, इसकी वजह से भी शिशु का miscarriage हो जाता है, अपना बच्चा आप खो देती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, कभी-कभी क्या होता है कि ये तो आम समस्या हो गई है कि आपने देखा होगा कि कितनी महिलाएँ जो गर्भधारण करती हैं छः से आठ हफ्ते के बीच में, दस से बारह हफ्ते भी बीत बीत जाते हैं, लेकिन शिशु का हार्ट बीट नहीं आता है, शिशु की ग्रोथ रुक जाती है। इसकी वजह से भी आपको अपना बच्चा खोना पड़ता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, एक और रीज़न होता है इन्फेक्शन। अगर आपको बार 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 इन्फेक्शन हो रहे हैं, चाहे कोई भी इन्फेक्शन है, वा, वायरल इन्फेक्शन हो या फिर vagina infection, A to Z आपको किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, इसमें भी अगर आपको बार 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 इन्फेक्शन की समस्या हो रही है तो भी आपको miscarriage का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए बोला जाता है कि आपको pregnancy में बार बार यूटीआई तो होना ही नहीं चाहिए, यानी कि यूरिन इन्फेक्शन तो होना ही नहीं चाहिए। अगर इसके लिए तो मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, उसे भी आप चेकआउट कर सकते हो कि अगर आपको इन्फेक्शन बार बार हो रहे हैं तो कैसे इसे ठीक किया जाता है जाता है। फ्रेंड्स, नीम की पत्ती का पानी ले लीजिए या फिर अजवाइन का पानी ले लीजिए ले लीजिए, इन दोनों में से कोई पानी लेके अपने वेजाइना को साफ़ करते रहिए ताकि आपको बार बार इन्फेक्शन ना हो। इसके अलावा फ्रेंड्स, अब जानते हैं कि इसे कैसे बचा जा सकता है। तो सबसे पहले कि फ्रेंड्स, अगर आपको बार बार इन्फेक्शन हो रहे हैं तो मैंने अभी बताया कि अजवाइन या नीम की पत्ती का पानी ले लीजिए और अपने साफ सफाई पे अच्छे से फोकस करिए, अच्छे से ख्याल करिए, नहीं तो आपको दिक्कत होगी। जब आप यूरिन पास करने जा रहे हो तो साफ़ पानी से, साफ़ वाटर से अपने वेजाइना को क्लीन करते रहिए। दूसरी बात यह है कि आपके बॉडी में हार्मोनल इश्यूज नहीं होने चाहिए। अगर आप pregnancy प्लान कर रहे हो तो एक से दो महीने पहले इसकी तैयारी करो और अच्छे से अपना हरी साग सब्जियाँ खाओ, फल फलों का सेवन करो, ज़्यादा बाहर ती कि सामान्य चीज़ें ना खाओ, तीखा तला भुना मत खाइए। इसके अलावा जब आप pregnancy कंसीव कर लेते हो तो तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाके डॉक्टर से मीटअप करके अपना बात करिए कि आपके अंदर क्या क्या समस्या है।
समय से ट्रीटमेंट देंगे। इसके अलावा आपको फॉलिक एसिड, आयरन, विटामिन इन सारे जो है विटामिन होते हैं, विटामिन डी हो गया, विटामिन सी हो गया, विटामिन बी ट्वेल्व हो गया, इन सारे विटामिन को अच्छे से लेते रहना है ताकि आपको कभी भी इन सारी समस्याओं का सामना ना करना पड़े।
अगर आपके अंदर पीसीओडी है, पीसीओएस है या फिर थायराइड है या फिर एनी कोई भी प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर से संपर्क करके डिस्कस कीजिए। डॉक्टर उसका।
इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपको ये समस्या जेनेटिक है, यानी कि आपके परिवार में ये समस्या होता आया है, तो इसका तो कोई इलाज नहीं होता है, इसका तो केवल ऊपर वाला ही इलाज करेगा, कोई भी इलाज इसका नहीं है, क्योंकि ये जेनेटिक है, ये आपके परिवार से ही चलता आ रहा है, तो इसका तो कोई इलाज नहीं है। बट आपको इन सारे कंडीशन में miscarriage बार बार हो रहे हैं तो इन सारे चीज़ को आप डॉक्टर से मीटअप करके ठीक करिए। और अगर आपके एग और स्पर्म की क्वालिटी अच्छी नहीं बन रही है, उसकी वजह से भी आपको miscarriage का खतरा हो सकता है, miscarriage का सामना करना पड़ सकता है, तो उसे भी डॉक्टर से संपर्क करके बात करिए और अपने खान पान, अपने दिनचर्या और अपने रहन सहन को चेंज करिए अगर आप pregnancy प्लान कर रहे हो तो, नहीं तो ये आपको खतरा बार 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 देना उठाना पड़ेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हो कि सेकेंड trimester में प्रेगनेंट जो है miscarriage से कैसे बचा जा सकता है, तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट।